हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बेसमेंट के लीकेज होने का क्या कारण होता है। देखिए, बहुत से लोग क्या करते हैं, बेसमेंट तो बनवा लेते हैं, लेकिन उनके यहाँ बेसमेंट में पानी भरना या फिर वॉल से जो है सीलन की समस्या, वॉल से पानी का रिसाव होना, ऐसे बहुत से प्रकार की जो है प्रॉब्लम आने लगती है। तो वो क्या करते हैं, उसके बाद में जो है इनके ट्रीटमेंट को करवाते हैं, लेकिन जो इसकी असल समस्या होती है वो पकड़ में नहीं आती है। तो आज हम आपको बेसमेंट से रिलेटेड पूरी जानकारी देंगे कि आपको बेसमेंट कैसे बनवाना है जिससे आपके यहाँ बेसमेंट में जो भी लीकेज सीपेज की समस्या होती है वो ना हो, और वो लोग जिन्होंने अपने यहाँ बेसमेंट का निर्माण करवाया है तो उन्होंने कहाँ पे गलती की है जिसके कारण उनके यहाँ बेसमेंट में पानी का जो है सीलन की समस्या आ रही है, पानी लीकेज की समस्या आ रही है, उसके बारे में उन्हें पूरी जानकारी देने वाले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसमें जो पहला प्रॉब्लम, अधिकतर लोग का ये कहना होता है कि जो बेसमेंट बनवाते हैं वो क्या करते हैं कि उनके हिसाब से वाटर प्रूफिंग की जो उन्हें कहीं भी ज़रूरत नहीं होती, बहुत से लोगों का ये मानना होता है। अब देखिए, होता क्या है कि उनके यहाँ वो या फिर किसी आर्किटेक्ट को हायर करते हैं या इंजीनियर को हायर करते हैं, तो उसका कहना ये होता है कि जहाँ पे वो बेसमेंट का निर्माण करवा रहे हैं वहाँ पे जो क्या है, पानी का जो लेवल है वो बहुत ही कम है। यानी कि यहाँ पे पानी जो है, जब वो बेसमेंट का गड्ढा करवाते हैं तो वहाँ पे पानी नहीं मिलता, तो वो ये मानते हैं कि यहाँ पे पानी का लेवल बहुत ही नीचे है, इसलिए उन्हें वाटर प्रूफिंग के जो भी तरीके हैं उसका उसका उपयोग करने का कहीं भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन वहाँ पे वो ये भूल जाते हैं कि जो बेसमेंट निर्माण करवाते समय हमें बाहर से वाटर प्रूफिंग इसलिए करवानी है ताकि जो बारिश का पानी होता है वो जब भी आपके क्षेत्र में आजू बाजू जब बारिश अच्छी होती है तो वो जो पानी है आपके बेसमेंट में बह के नहीं आए, क्योंकि बारिश का पानी ज़मीन के नीचे बैठता है और अगर आपने बेसमेंट निर्माण करवाया है तो वो उसके अंदर आने लगेगा। पहली बात तो ये कि आप के इलाके में भले ही पानी का लेवल नीचे हो, चाहे उसमें आपने बेसमेंट बनवाया हो उस टाइम गड्ढा ना हो, लेकिन आपको वाटर प्रूफिंग उसमें बाहर से करवाना ज़रूरी है। सबसे पहली बात तो आपको ये ध्यान रखनी है। अब इसमें जो दूसरा कारण आता है वो है ब्रिक की वॉल। देखिए, कई लोग क्या करते हैं कि जो बेसमेंट बनवाते हैं, चाहे आप रोड के लेवल से अपने बेसमेंट को चार फीट नीचे रखें, छः फीट नीचे रखें या फिर दस फीट नीचे रखें, तो यहाँ पे आपको ब्रिक की वॉल कभी भी नहीं बनवानी है। क्योंकि होता क्या है, ब्रिक की वॉल जो है पानी को जो है अपनी तरफ ज़्यादा मात्रा में खींचती है और ये जो वॉल होती है ये बेसमेंट के पानी को रोकने में सक्षम भी नहीं होती। आपको ये बात इसमें ध्यान रखनी है। तो अगर आप ब्रिक की वॉल का निर्माण करवाते हैं बेसमेंट बनवाने के लिए, तो आप इसे चाहे जितने अच्छे से प्लास्टर करवा लें या फिर कुछ भी करवा लें, इसमें आपको जो है सीलन की समस्या वो देखने के लिए ही मिलेगी और ये समस्या बाद में बढ़ती जाती है, जिससे जब भी बारिश होगी, जल भराव आपके एरिया में होगा तो ज़्यादा मात्रा में पानी आपके बेसमेंट के अंदर में आने लगेगा। तो आपको दूसरी गलती तो ये कभी नहीं करनी है कि आप जो है ब्रिक की वॉल आपको बेसमेंट के निर्माण में कभी भी नहीं बनवानी है, यह बात आपको ध्यान में रखनी है। अब इसमें जो तीसरा कारण आता है, बहुत से लोगों के यहाँ जहाँ भी हमने बेसमेंट के वाटर प्रूफिंग का जो काम किया है और कई जगह जो बेसमेंट बना हुआ था उसमें जो उसके ट्रीटमेंट किए हैं, वो क्या करते हैं, जहाँ पे वो रैंप बनवाते हैं तो वहाँ पे होता क्या है कि जो रैंप का एरिया है वो वहाँ पे कई लोग उसमें कोटा पत्थर नहीं लगवाते हैं। उनका ये मानना होता है कि बेसमेंट जो है वो ऊपर से चालू हो रहा है तो ये नीचे जाते जाते क्या है, आपने पता होगा कि जो रैंप है वो ढाल में होता है, तो नीचे जहाँ पे बेसमेंट और रैंप जहाँ पे आपस में जाके मिलते हैं वहाँ पर ज़्यादा समस्या आती है उसमें पानी लीकेज की। तो वहाँ पे क्या होता है कि वो अपने कई लोग क्या करते हैं कि अपने पूरे बेसमेंट में तो वो वाटर प्रूफिंग का काम अच्छे से करवाते हैं, लेकिन जो रैंप का एरिया होता है वो इसमें यहाँ पे लापरवाही कर देते हैं। तो जो रैंप का एरिया होता है वहाँ पे भी आपको अच्छी तरीके से इसमें वाटर प्रूफिंग करवानी है। अब देखिए इसमें जो चौथी बात आपको ध्यान रखनी है वो ये कि बेसमेंट को जब तक आप ये चेक कर नहीं कर लेते कि इसमें कहीं से लीकेज सीपेज तो नहीं है, उसके बिना आपको इसमें कभी भी प्लास्टर का काम नहीं करवाना है। अब देखिए इस काम को आप करेंगे कैसे। देखिए बेसमेंट बनवाते समय आपको ये बात तो ध्यान में रखनी है कि आपको जो वाल है वो आरसीसी की करानी चाहिए। तो इसमें होता क्या है कि जहाँ भी आप सेंटरिंग करते हैं और और आपके जहाँ पे ज्वाइंट मिलते हैं, यानी कि आपने एक बार बेसमेंट की जो वाल है उसे चार फीट तक के ढलाई की, उसके बाद में फिर उसे चार फीट ढाला, तो इन दोनों के जो ज्वाइंट होते हैं ज़्यादातर बेसमेंट में लीकेज की समस्या यहीं से आती है। तो ऐसे में आपको क्या करना है कि जब आपका बेसमेंट पूरी तरीके से बनकर तैयार हो जाता है तो आपको क्या करना है कि बेसमेंट में अगल-बगल उसमें पानी छोड़कर देखना है कि कहीं ज्वाइंट से या फिर और कहीं से जो है पानी जो है लीकेज होकर अंदर तो नहीं आ रहा है। और अगर ऐसा कहीं होता है तो जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि जो इंजेक्शन ग्राउटिंग का तरीका है, इसके द्वारा क्या होता है कि बेसमेंट में जो भी पानी का रिसाव होता है उसे पूरी तरीके से ठीक कर दिया जाता है। लेकिन अगर आप प्लास्टर का काम पहले करवा लेते हैं तो ये समस्या हल करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इसमें जो पानी कहाँ से आ रहा है उसके पॉइंट को पकड़ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इस काम को प्लास्टर होने के बाद भी किया जा सकता है, लेकिन इसमें आपके पैसे थोड़े से ज़्यादा वेस्ट होते हैं। तो ये बात आपको इसमें ध्यान रखनी है। आप पहले बेसमेंट में अच्छी तरीके से ये चेक कर ले कहीं से पानी तो नहीं आ रहा है, उसके बाद आपको प्लास्टर का काम करवाना है। अब देखिए इसमें जो पांचवी बात, एक बात ये ध्यान रखनी है, बहुत से लोग यही गलती करते हैं कि जब आप बेसमेंट का निर्माण करवाने वाले होते हैं उसके पहले आपको क्या करना है कि अगर आप नीचे कोटा पत्थर नहीं लगवा रहे हैं, जैसा कि आप इस फोटो में देख रहे हैं कि इसमें पहले क्या किया है, बेसमेंट निर्माण के पहले पूरे तलिए में इसके सरफेस में कोटा पत्थर बिछाया जा रहा है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो जो प्लास्टिक की शीट आती है 0.10 mm की ऐसी सीट आती है वाइट वाली, तो आप पहले उसे पूरे नीचे बेस करके बिछा लें, उसके बाद उसमें एक बार जाल, उसके ऊपर आप जाल रखें और उसके बाद में जो उसमें कंक्रीट की ढलाई करें, अगर आप कोटा पत्थर नहीं लगवाते हैं तो। क्योंकि ज़्यादातर केस में क्या होता है कि वॉल से तो सीपेज होता ही है, साथ में जो ज़मीन लेवल पर जब पानी का लेवल बढ़ता है तो उनका जो तलिया होता है, जो बेसमेंट का तलिया होता है, उससे भी पानी लीकेज होकर ऊपर आने लगता है। ये बहुतों के यहाँ यही प्रॉब्लम होती है। तो आपको क्या करना है कि अगर आप कोटा पत्थर नहीं लगवा रहे हैं तो आपको जो है बेसमेंट के तलिया में प्लास्टिक की शीट है उसका उपयोग करना है, जिससे आपके पानी का लीकेज सीपेज सरफेस में यानी कि उसके तलिया से कहीं भी ना हो। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।